हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ये बना के दिखाने वाला हूँ, बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। नाम है इसका ग्रीन lahori paneer. अगर आपको जानना है कि मैंने इसको कैसे बनाया है तो आपने वीडियो को पूरा देखना है। ग्रीन lahori paneer बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सी का जार लिया है। इसमें 50 ग्राम पुदीना डाल दिया है और 50 ग्राम ही धनिया डाल दिया है। दोनों को अच्छी तरीके से धुलने के बाद ही डालना है और इसमें तीन हरी मिर्च डाल दी हैं। ये मैंने 200 ग्राम पालक की प्यूरी ली है, मेरे पास पहले से ही बनी रखी थी। अब आपने क्या करना है, आपने 200 ग्राम पालक लेना है और उसको उबाल लेना है बस, और ठंडा होने के बाद उसको मिक्सी में पीस देना है। उसके बाद आपने कुछ नहीं करना और ये प्यूरी इसमें मिक्सी में डाल देनी है। अब मैंने 200 ग्राम दही ली है, इसको भी मिक्सी में डाल दिया है। दही डालने से क्या होगा कि हमारे पालक और पुदीने का कलर ख़राब नहीं होगा। अब आपने इसको मिक्सी में पीस लेना है और ये देखिए इसका कितना बेहतरीन कलर आया है। अब हमने अपनी सब्ज़ी के लिए Paneer काटना है और ये देखिए Paneer आपने इस तरीके से काटना है, बहुत ही आसान तरीका है ये। अब मैंने यहाँ पर एक फ्राई पैन लिया है और इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल दिया है और तेल गर्म होने के बाद इसमें दो तेज़ पत्ते डाल दिए हैं, छोटी सी Cinnamon sticks डाल दी हैं, दो तीन हरी इलायची डाल दी हैं, दो तीन ब्लैक पेपर डाल दी हैं साबुत। अब आपने इनको हल्का सा पका लेना है जब तक कि इनकी हल्की खुशबू ना आ जाए। अब इसमें दो बड़े चम्मच Ginger garlic paste डाल दिया है। अब आपने इसको बढ़िया तरीके से भून लेना है जैसे कि मैं भून रहा हूँ। बढ़िया तरीके से भूनने के बाद अब इसमें एक छोटा चम्मच देगी मिर्च डाल दी है, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी डाल दी है। हल्दी को हल्का सा भूनने के बाद आपने इसमें तुरंत डाल देना है पालक और पुदीने की प्यूरी। आपने यहाँ पर टाइमिंग का ध्यान रखना है, इसमें प्यूरी तुरंत डाल देनी है, नहीं तो हमारी देगी मिर्च का कलर काला हो जाएगा। अब आपने पालक को अच्छी तरीके से भून लेना है। आप पालक को जितना भूनेंगे उतना ही बेहतरीन इसका टेस्ट निकल कर आएगा। पालक को अच्छी तरीके से भूनने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल देना है, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देना है और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर डाल देना है, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देना है और 20 ग्राम बटर डाल देना है। अब आपने इसको प्यार से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से बहुत ही प्यार से मिक्स करना है। अब इसमें हल्का सा पानी डाल देना है, लगभग आधी करछी, और हल्के हाथ से फिर से मिक्स करना है। अब इसमें Paneer डाल देना है जो हमने काट के रखा था और इसको हल्का सा फिर से मिक्स करना है। बस हल्का सा ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल दी है। फिर से बस हल्का सा टोस्ट करना है। अब इसमें एक बड़ा चम्मच अमूल क्रीम डाल दी है। अब बस आपने इसको हल्का सा मिक्स करना है और ये देखिए कितना बेहतरीन कलर आया है इसका, इसने एकदम रोगन भी छोड़ दिया है और अब ये पिकअप के लिए रेडी है। और ये देखिए इसकी कितनी बेहतरीन थिकनेस निकल कर आई है। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।